Hello and welcome to Krishna classes. The cop and the anthem O Henry की लिखी हुई प्रसिद्ध कहानी है। कहानी का मुख्य पात्र सोपी है, जो जेल जाना चाहता है। पर सोपी जेल क्यों जाना चाहता है? वो कौन से कारण है जिनकी वजह से वो एक दो बार नहीं, बल्कि पाँच बार ये प्रयास करता है कि उसे पुलिस द्वारा अरेस्ट कर लिया जाए? इन प्रश्नों के उत्तर तो आपको वीडियो देखने पर ही मिलेंगे। और हाँ बच्चों, अगर वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करना और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आइए अब देखते हैं ये विश्व प्रसिद्ध कहानी the cop and the anthem. Soapy Madison Square में अपनी सीट पर बेचैनी से हिला। कुछ निश्चित संकेत हैं जिनसे ये पता चल जाता है कि विंटर आ रहा है। चिड़ियाँ दक्षिण की तरफ़ उड़ने लगती हैं, लोग नए गर्म कोट चाहते हैं और सोपी पार्क में अपनी सीट पर बेचैनी से हिलता डुलता है। जब आप इन संकेतों को देखते हैं तो समझ जाते हैं कि जाड़ा नज़दीक है। सोपी के पैर पर एक झड़ी हुई पत्ती आकर गिरी। ये उसके लिए एक बहुत खास संकेत था कि जाड़ा आ रहा था। अब वे सभी जो मेडिसन स्क्वायर में रहते थे, उनके लिए तैयारी करने का समय आ गया था। सोपी के दिमाग ने इस बात को रियलाइज़ किया, समझा। अब समय आ गया था। उसको कोई तरीका ढूंढना था अपनी देखभाल करने का ठंडे मौसम में, और इसीलिए सोपी अपनी सीट पर बेचैनी से हिला डुला। सोपी की जाड़े में बहुत ज़्यादा उम्मीदें नहीं थीं। वो किसी शिप में सेल करने या यात्रा करने के बारे में नहीं सोच रहा था। वो सदर्न स्काइज यानी गर्म जगहों के बारे में या फिर बे ऑफ़ नेपल्स के बारे में नहीं सोच रहा था। वह तो सिर्फ़ इतना ही चाहता था कि तीन महीने ब्लैकवेल के आइलैंड में जेल में काट सके। तीन महीने हर रोज खाना और हर रात सोने के लिए बिस्तर। तीन महीने कोल्ड नॉर्थ विंड से और पुलिस वालों दोनों से सुरक्षा। सोपी दुनिया में सबसे ज़्यादा यही तो चाहता था। सालों से ब्लैकवेल का आइलैंड उसका विंटर होम रहा था। ज़्यादा अमीर न्यूयॉर्कर्स हर विंटर में फ्लोरिडा या फिर मेडिटरेनियन सी के किनारे जाने के प्लान बनाते थे। सोपी तो सिर्फ़ आइलैंड जाने के छोटे प्लान बनाता था। और अब समय आ गया था। तीन बड़े बड़े अखबार जिनमें से कुछ उसने कोट के अंदर डाल रखे थे और कुछ अपने पैरों के ऊपर बिछा रखे थे, ने उसको रात में पार्क में गर्म नहीं रखा था। यानी अखबारों को बिछाने के बावजूद भी रात में उसे पार्क में गर्माहट नहीं महसूस हुई। इसीलिए सोपी आइलैंड जाने के बारे में सोच रहा था। शहर में ऐसी जगहें थीं जहाँ जाकर वह खाना और बिस्तर मांग सकता था, जहाँ पर ये उसे दे भी दी जाएँगी। वहाँ वो एक बिल्डिंग से दूसरी बिल्डिंग मूव भी कर सकता था और जाड़े भर उसकी देखभाल भी उन जगहों पर कर दी जाएगी। लेकिन उसको ब्लैकवेल का आइलैंड ज़्यादा पसंद था।
सोपी स्वभाव से स्वाभिमानी था। अगर वो इन जगहों पर जाता जो कि शायद उसके जान पहचान के घर थे तो उसे कुछ निश्चित काम करने होते, या तो एक तरीके से या फिर दूसरे तरीके से। ये लोग उसे अगर बेड और खाना देते तो उसके बदले में उसे पे करना पड़ता। निश्चित रूप से वो उससे पैसे तो नहीं मांगते, पर वो उसको नहाने को मजबूर करते, उससे बहुत सारे प्रश्नों के उत्तर पूछते, वो उसके जीवन के बारे में हर चीज़ जानना चाहते। नहीं, इससे तो जेल ही ज़्यादा अच्छा था। जेल में नियम थे जिन्हें उसे मानना पड़ेगा, लेकिन जेल में एक जेंटलमैन की लाइफ उसकी अपनी लाइफ थी। सोपी ने जब ये तय कर लिया कि वो आइलैंड जाएगा तो वो तुरंत अपनी इच्छा को पूरा करने के रास्ते तलाशने लगा। ऐसा करने के कई आसान तरीके थे। सबसे आनंददायक तरीका तो ये था कि किसी बहुत बढ़िया रेस्तरां में जाकर वहाँ बहुत बढ़िया डिनर कर लिया जाए। फिर उसके बाद तो वो कह ही देगा कि उसके पास तो पेमेंट करने के लिए पैसे ही नहीं है। और फिर एक पुलिस वाले को बुलाया जाएगा। ये सब कुछ बहुत शांति से किया जाएगा। पुलिस वाला उसे अरेस्ट करेगा, फिर उसे एक जज के पास ले जाया जाएगा और बाकी काम जज कर देगा, यानी जज उसे ब्लैकवेल के आइलैंड भेज देगा। सोपी ने अपनी सीट छोड़ी और फिर वो मेडिसन स्क्वायर से बाहर उस जगह की तरफ़ चल पड़ा जहाँ पर बड़ी सड़क जिसे ब्रॉडवे कहा जाता है और फिफ्थ एवेन्यू मिलती हैं। वो इस चौड़ी जगह के दूसरी तरफ़ गया और उसने ब्रॉडवे पर नॉर्थ की तरफ़ चलना शुरू किया। वो एक बहुत बड़े और खूब अच्छे से रोशन रेस्तरां के सामने रुक गया। ये वो जगह थी जहाँ पर हर शाम सबसे बेहतरीन खाना, सबसे बढ़िया लोग सबसे बढ़िया कपड़ों में खाया करते थे। सोपी का विश्वास था कि उसके पैरों के ऊपर तो वो बिल्कुल ठीक ठाक दिखता था। उसका चेहरा भी साफ़ था, कोट भी ठीक ठाक था। अगर वो टेबल तक पहुँच जाए तो उसे विश्वास था कि वो सफल हो जाएगा। उसके शरीर का जो हिस्सा टेबल के ऊपर दिखाई देगा वो तो एकदम ठीक दिखेगा। वेटर जो वो लाने को कहेगा उसे लेकर आएगा। वो सोचने लगा कि वो क्या खाना चाहेगा। अपने दिमाग में तो वो पूरा डिनर देख सकता था। जो खाना वो मंगाएगा उसकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा नहीं होगी। वो ये नहीं चाहता था कि रेस्तरां के लोगों को वास्तव में गुस्सा आए, पर डिनर ऐसा ज़रूर होगा जिससे उसे तृप्ति का एहसास होगा, उसे लगेगा कि उसने जी भर कर खाया और वो अपने जाड़े के घर की यात्रा में यानी जेल जाने में खुशी महसूस करेगा।
लेकिन जैसे ही सोपी ने रेस्तरों के दरवाजे में अपना पैर रखा, वैसे ही हेडवेटर ने उसके पुराने टूटे हुए जूतों को देखा और उसके फटे हुए कपड़े जिनसे उसने अपने पैर ढक रखे थे, उन पर भी हेडवेटर की निगाह पड़ ही गई। तुरंत ही मज़बूत और तैयार हाथों ने सोपी को घुमाया और उसको तुरंत ही और शांति से तेज़ी से दोबारा बाहर का रास्ता दिखा दिया। सोपी ब्रॉडवे से मुड़ा। ऐसा लग रहा था कि आइलैंड जाने का जो सबसे आसान रास्ता था, वो उस रास्ते से वहाँ नहीं जा पाएगा। उसे वहाँ जाने के किसी और तरीके के बारे में सोचना होगा। सिक्स्थ एवेन्यू के कोने में एक चौड़ी शीशे की खिड़की वाली इलेक्ट्रिक लाइट्स की वजह से चमचमाती हुई दुकान थी। सोपी ने एक बड़ा सा पत्थर उठाया और उसे कांच के ऊपर दे मारा। तुरंत ही दुकान के कोने से लोग दौड़ते हुए आए। उनमें एक पुलिस वाला सबसे पहले वहाँ पहुँचा। सोपी वहीं खड़ा रहा और जब उसने पुलिस वाले को देखा तो वो मुस्कुराया। पुलिस वाले ने पूछा, ये जिसने किया है वो कहाँ है? सोपी ने कहा, तुम्हें नहीं लगता कि ये मैंने किया होगा? वो फ्रेंडली था और खुश भी। जो वो चाहता था वही तो उसे मिलने वाला था। लेकिन पुलिस वाले को सोपी गलत नहीं लग रहा था। अरे, खिड़की तोड़ने वाले पुलिस वालों से बात करने के लिए रुके थोड़ी रहते हैं। वो तो जितनी जल्दी हो सके भाग जाते हैं। फिर पुलिस वाले ने आगे सड़क पर किसी आदमी को भागते हुए देखा। पुलिस वाला उस आदमी के पीछे पीछे दौड़ा और सोपी, जो अपने दिल में बहुत ही ज़्यादा दुख और परेशानी महसूस कर रहा था, वहाँ से धीरे धीरे चल दिया। वो दो बार असफल हो गया था। सड़क के दूसरी तरफ़ एक दूसरा रेस्टोरेंट था। ये उतना शानदार तो नहीं था जितना कि ब्रॉडवे वाला रेस्टोरेंट था। जो लोग इस रेस्टोरेंट में जाते थे, वो उतने रिच भी नहीं होते थे। इसका खाना भी उतना बढ़िया नहीं था। सोपी इस रेस्टोरेंट में अपने पुराने जूतों और अपने फटे हुए कपड़ों के साथ ही चला गया और किसी ने उसे रोका भी नहीं। वो एक टेबल पर बैठ गया और जल्दी ही वो एक बहुत बड़ा डिनर खा रहा था। यानी उसने बहुत सारी डिशेस मंगाई थी और वो उस सब का मज़ा उड़ा रहा था। जब उसने खाना फिनिश कर लिया, तब उसने कहा कि उसके पास तो पैसे नहीं थे। सोपी ने कहा, अरे जाओ, फटाफट किसी पुलिस वाले को बुला लाओ और एक जेंटलमैन को इंतज़ार मत करवाना। वेटर ने कहा, तुम्हारे लिए कोई पुलिस वाला नहीं बुलाएँगे। उसने एक दूसरे वेटर को बुलाया। दोनों वेटरों ने सोपी को उठा करके उसके बाएँ कान पर बाहर कठोर सड़क पर फेंक दिया। वो धीरे धीरे अपने शरीर का एक एक हिस्सा उठाते हुए खड़ा हुआ और फिर उसने अपने कपड़ों से धूल झाड़ी। जेल जाना तो अब उसके लिए एक खुशनुमा सपना भर रह गया था और आइलैंड वो तो बहुत दूर जान पड़ता था। एक पुलिस वाला जो पास में खड़ा था हंसा और वहाँ से आगे चल पड़ा। सोपी ने भी आगे चलना शुरू किया। बच्चों, आपको क्या लगता है सोपी जेल जा पाएगा?
और यहीं पर मैं आपको ये भी याद दिलाना चाहूँगी कि आप देख रहे हैं Krishna Classes. जब वो रुका तो वहाँ पास में कई थिएटर थे। शहर के इस हिस्से में दूसरे हिस्सों की बजाय सड़कें ज़्यादा चमकदार थीं और दिल ज़्यादा खुश थे। महिलाएँ और पुरुष महँगे गर्म कोटों में विंटर की ठंडी हवा में हँसी खुशी आ जा रहे थे। अचानक सोपी के मन में एक डर सा समा गया। कोई भी पुलिस वाला उसे अरेस्ट नहीं करने वाला था। फिर वो एक बड़े से थिएटर के सामने खड़े हुए पुलिस वाले के पास आया। उसने कुछ और ट्राई करने के बारे में सोचा। वो ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगा ऐसे जैसे कि उसने खूब शराब पी ली हो। उसकी आवाज़ इतनी ज़्यादा ऊँची थी जितनी ऊँची वो कर सकता था। यानी वो इतना ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रहा था जितने ज़ोर से वो चिल्ला सकता था। वो नाचा और ज़ोर ज़ोर से चीखा। पुलिस वाले ने सोपी की तरफ़ अपनी पीठ कर ली और अपने नज़दीक खड़े हुए आदमी से कहा, अरे, ये तो उन कॉलेज के लड़कों में से एक है, ये किसी को कुछ नुकसान नहीं पहुंचाएगा। हमें ऑर्डर मिले हैं कि हम इन कॉलेज के लड़कों को चिल्लाने दें। सोपी शांत हो गया। क्या कोई पुलिस वाला उसे छूने वाला नहीं था? वो फिर आइलैंड के बारे में ऐसे सोचने लगा जैसे कि आइलैंड दूर कोई सितारा हो। फिर उसने अपने पतले कोट को अपने चारों ओर खींचा। हवा बहुत ठंडी थी। फिर उसने एक आदमी को एक दुकान में न्यूज़पेपर खरीदते हुए देखा। उस आदमी का छाता दरवाजे के पास रखा था। सोपी दुकान के अंदर गया, उसने छाता उठाया और वो फिर वहाँ से धीरे धीरे चल दिया। वो आदमी तेज़ी से उसके पीछे आया। उसने कहा, छाता मेरा है। सोपी ने कहा अच्छा कि तुम्हारा है? तुम किसी पुलिस वाले को क्यों नहीं बुलाते? मैंने ले लिया तुम्हारा छाता। बुलाओ, तुम पुलिस वाले को क्यों नहीं बुला रहे हो? देखो, कोने में एक खड़ा है। वो आदमी थोड़ा और धीरे चलने लगा। सोपी ने भी वैसा ही किया, लेकिन उसके मन के अंदर ये भावना जाग गई थी कि वो एक बार फिर से अपने जेल जाने के प्रयास में असफल होने वाला था। एक पुलिस वाले ने उन दोनों लोगों को देखा। छाते वाले ने कहा, अरे मैं, अरे तुम तो जानते हो कि ये चीज़ें कैसे हो जाती हैं। अगर ये छाता वाकई तुम्हारा है तो मुझे इस बात का बड़ा खेद है। ये मुझे आज सुबह एक रेस्तरां में मिला था। अगर तुम कहते हो ये तुम्हारा है तो मैं आशा करता हूँ कि तुम मुझे माफ़ कर दोगे। सोपी गुस्से से चिल्लाया, हाँ, ये मेरा है। छाते वाला तेज़ी से वहाँ से चला गया। पुलिस वाले ने सड़क की दूसरी तरफ़ एक महिला की मदद की। सोपी ईस्ट की ओर चल पड़ा। उसने छाते को इतनी दूर फेंका जितनी दूर वो फेंक सकता था। उसने अपने आप से पुलिस वालों के बारे में और वह उनके बारे में क्या सोचता था यह सब कहा। अब जब वो अरेस्ट होना चाहता था तो पुलिस वाले ऐसा दिखा रहे थे जैसे वो कोई राजा था जिससे कोई गलती हो ही नहीं सकती थी।
आखिरकार सोपी शहर के बगल में एक शांत सड़क पर आया। यहाँ पर वह मुड़ा और साउथ में मेडिसन स्क्वायर की तरफ़ चलने लगा। वह घर जा रहा था। यद्यपि घर पार्क में सिर्फ़ एक सीट ही तो था, लेकिन एक बिल्कुल शांत कोने पर सोपी रुक गया। यहाँ पर उसका पुराना बचपन का घर था। एक खिड़की से वह एक धीमी चमकती हुई रोशनी आती हुई देख सकता था। वह कमरा उसका लिविंग रूम हुआ करता था, जहाँ उसने कई खुश शांत पल गुजारे थे। सोपी के कानों में मधुर संगीत सुनाई पड़ा और उस संगीत ने उसे वहीं थाम लिया। ऊपर आसमान में चंद्रमा था, शांत और चमकदार। बहुत कम लोग गुजर रहे थे। वो अपने ऊपर चिड़ियों को सुन सकता था और जो संगीत खिड़की से आ रहा था, उसने सोपी को वहीं रोके रखा, क्योंकि इस संगीत को वो बहुत पहले से जानता था। एक समय था जब उसके जीवन में भी ऐसी चीज़ें थीं जैसे कि माँ, फूल, बड़ी आशाएँ, दोस्त, स्वच्छ विचार और साफ़ कपड़े। उसकी आत्मा में अचानक एक सुखद चमत्कारिक परिवर्तन हुआ। उसने बहुत डर से इस बात को देखा, समझा कि वो उस समय से अब तक कितना गिर गया था। उसको अपने निरर्थक खाली दिन, अपनी गलत इच्छाएँ, मर चुकी हुई आशाएँ और अपने दिमाग की खो चुकी क्षमता सब कुछ दिखाई पड़े। और उसी क्षण उसके दिल ने भी जो परिवर्तन उसकी आत्मा में हुआ था, उसे स्वीकारा। वो अपने जीवन को बदलने के लिए लड़ेगा। वो अपने आप को कीचड़ से बाहर निकालेगा। वो फिर से एक स्वाभिमानी, जिम्मेदार इंसान बनेगा। अभी भी समय था। अभी भी वह युवा था। वह फिर से अपने जीवन का पुराना उद्देश्य ढूंढेगा और उसके पीछे लगन से लग जाएगा। उस मधुर संगीत ने सोपी को चेंज कर दिया था। कल वह काम ढूंढेगा। एक आदमी ने एक बार उसे काम देने का ऑफ़र भी दिया था। कल वो उस व्यक्ति को ढूंढेगा। सोपी दुनिया में कुछ बन कर रहेगा, निश्चित बनेगा। सोपी जब ये निर्णय ले रहा था, तभी उसने अपनी बाह पर किसी का हाथ महसूस किया। उसने तेज़ी से पलट कर देखा, वहाँ एक पुलिस वाला खड़ा था। पुलिस वाले ने सोपी से पूछा, तुम यहाँ पर खड़े रहकर क्या कर रहे हो? पुलिस वाले को लगा कि फटे पुराने कपड़े पहने ये आदमी यहाँ रुका है तो निश्चित रूप से इसका इरादा चोरी या डकैती का ही होगा। सोपी ने कहा, कुछ नहीं। पुलिस वाले ने कहा, तुम्हें क्या लगता है, मुझे तुम्हारी बात पर भरोसा है? सोपी के मन में तो अपने निर्णय की वजह से नई ताकत आ गई थी, इसलिए वो पुलिस वाले से बहस करने लगा। और न्यूयॉर्क के पुलिस वाले से बहस करना समझदारी बिल्कुल नहीं है। पुलिस वाले ने कहा, चलो, साथ आओ। अगली सुबह सोपी से जज ने कहा, तुम्हें ब्लैकवेल के आइलैंड में तीन महीने जेल की सजा दी जाती है।
जब सोपी ये निर्णय ले चुका था कि वो अब जेल जाने के बारे में नहीं सोचेगा, अब वो अपने जीवन को चेंज करेगा, तभी वो हुआ जो वो नहीं चाह रहा था। और यही था कहानी में ट्विस्ट। ओ हेनरी की कहानियाँ हमेशा बड़ी खास होती हैं। फिर कभी आपके लिए लेकर आएँगे ओ हेनरी की ऐसी ही कोई जोरदार कहानी। अभी आपने देखी और सुनी ये बहुत ही रोचक कहानी। आशा है वीडियो आपको पसंद आया होगा। बच्चों जाते जाते फिर से आपको याद दिला दूँ, कमेंट बॉक्स में अपने विचार बताना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ।